आपको बताना चाहेंगे इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, जिस तरह से मुख्यमंत्री लगातार जो है मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव को लेकर जिस याचिका पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आया है कि बिना OBC आरक्षण के ही पंचायत चुनाव कराने होंगे, उसे लेकर के वो यहाँ पर रिव्यू पिटीशन दायर करने की तैयारियों में जुट गए हैं। और हाल ही में 14 मई को उनका विदेश दौरा भी प्रस्तावित था। चूँकि मध्य प्रदेश में निवेशकों को आकर्षित करने के लिए मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार पलक पावड़े बिछाकर तैयारियों में जुटी थी, ऐसे में खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अपना विदेश दौरा जो है निरस्त कर दिया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि लगातार वो मध्य प्रदेश में पिछड़े वर्ग के कल्याण के लिए, पिछड़े वर्ग के हितों को जो है उनकी रक्षा के लिए वो मैदान में डटे रहेंगे। ऐसे में सरकार की तरफ से पक्ष रखना है, लिहाजा मुख्यमंत्री अब अपने विदेश दौरे को यहाँ पर जो है निरस्त कर रहे हैं। उन्होंने ट्वीट करके जो है इस पूरे दौरे के निरस्त करने के कारणों का भी खुलासा किया है और साफ तौर पर कहा है कि मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग के साथ अन्याय नहीं होने देंगे और विदेश प्रवास से संबंध में उनकी जो तमाम बैठकें आज होने वाली थी वो भी तत्काल प्रभाव से निरस्त की जाती हैं। सीधे तौर पर कहें तो माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा जो कल मध्य प्रदेश के स्थानीय निकायों के संदर्भ में पिछड़ा वर्ग आरक्षण को लेकर निर्णय जो लिया गया है उसको लेकर के अब सरकार यहाँ पर पूरी तरह से मैदान में आती नजर आ रही है। खुद मुख्यमंत्री का ट्वीट जो है इस बात को दर्शाता है और उन्होंने कहा है कि साफ तौर पर ट्वीट में लिखा है मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कि मेरा दिनांक 14 मई से मध्य प्रदेश में निवेश आकर्षित करने के लिए विदेश प्रवास तय था, लेकिन यहाँ पर समय पर न्यायालय में पुनः अपना पक्ष रखना है, लिहाजा वो जो है पिछड़ा वर्ग के हितों का संरक्षण करने की अपनी प्राथमिकता के चलते अपने विदेश दौरे को निरस्त कर रहे हैं। बड़ी खबर राजधानी भोपाल से निकल कर आ रही है। जिस तरह से लगातार कल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद राज्य निर्वाचन आयोग ने भी जो है चुनाव की तैयारियां तेज कर दी हैं। नगरीय निकाय चुनाव का एक तरह से कहा जा सकता है यदि रिव्यू पिटीशन दायर नहीं होती है तो एक बिगुल बज चुका है। ऐसे में पंचायत चुनाव अब बिना OBC आरक्षण के तहत कराने के लिए राज्य निर्वाचन आयोग की तैयारियां तेज हो गई हैं। वहीं दूसरी तरफ मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार रिव्यू पिटीशन दायर करने में जुट गई है और बताया जा रहा है कि खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अपने सबसे करीबी कैबिनेट मंत्री भूपेंद्र सिंह को इस पूरे रिव्यू पिटीशन की जिम्मेदारी भी सौंप दी है और वो जल्द ही नई दिल्ली रवाना होंगे ताकि सुप्रीम कोर्ट में मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार की तरफ से वो पक्ष रख सकें और पिछड़ा वर्ग के आरक्षण को लेकर जो मसौदा सरकार ने तैयार किया है उसे लागू कराने के बाद ही मध्य प्रदेश में नगरीय निकाय या पंचायत चुनाव कराए जाएं। ये बड़ी खबर राजधानी भोपाल से निकल कर आ रही है।